Hello students, let's see this question. Here we have in triangle ABC, D is the midpoint. D क्या है? Midpoint है। इसका मतलब ये वाली साइड इसके इक्वल हो जाएगी, BD is equals to क्या हो जाएगा? DC. And DL is perpendicular to AB. DL perpendicular है AB पे। सेम वे में गिवन है DM परपेंडिकुलर है AC पे, ठीक है। और क्या गिवन है? DL हमारा इक्वल है DM के। हमें प्रूफ करना है ये जो साइड है AB, ये पूरी साइड AB किसके इक्वल होगी? AC के। तो पहले तो हमें बेटा जो चीज़ गिवन है हम उसको यूज़ करके देखते हैं हम क्या फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। हमें प्रूफ करना है AB is equals to AC, है ना। अभी अगर हम देखें हमें इन दो ट्राइंगल्स में कुछ चीज़ें गिवन है, है ना। एक तो अगर हम दोनों ट्राइंगल्स की बात कर रहे हैं, triangle B L D and C M D, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये वाला एंगल बी एल डी और यहाँ पर सी एम डी, दोनों एंगल्स इक्वल हैं क्योंकि दोनों क्या है 90 डिग्री है, है ना। अब अगर हम देखें बेटा दूसरा हमें बी डी क्या इक्वल गिवन है सी डी के, क्योंकि डी क्या है as D is the mid point. हम करना क्या चाह रहे हैं बेटा, हम करना चाह रहे हैं कि अगर हम इन दोनों ट्राइंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देंगे, है ना, तो सीपीसीटी से ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा, ये एंगल्स इक्वल तो बेटा इनके ऑपोजिट साइड्स भी इक्वल, तो हमें ए बी और ए सी इक्वल मिल जाएगा, है ना। तो हमने क्या किया, बी एल डी ट्राइंगल लिया, सी एम डी लिया। यहाँ पे हमने देखा बेटा ये परपेंडिकुलर था तो 90, ये परपेंडिकुलर था तो 90, ठीक है। और हमें गिवन था बेटा डी मिड पॉइंट है, तो B D is equals to क्या हो गया सी डी। और एक चीज जो हमें गिवन है D L is equals to D M, ये हमें गिवन है। तो हमें क्या मिल गया, 90 डिग्री के ऑपोजिट वाली साइड, मतलब हाइपोटेन्यूज मिल गई, राइट एंगल मिल गया और एक साइड मिल गई। तो हम by R H S congruency rule क्या बोल सकते हैं, ये दोनों ट्राइंगल्स क्या हो गए congruent. Triangle B L D is congruent to triangle C M D, है ना। अब हम यहाँ से बेटा क्या बोल सकते हैं, ये वाला एंगल, एंगल एल बी डी बोले या ए बी डी बोले, एक ही बात है। Angle A B D is equal to angle A C D by C P C T, है ना। अब ये दोनों अगर एंगल्स इक्वल हैं तो इनके ऑपोजिट साइड, मतलब ए सी इक्वल हो गया ए बी के, sides opposite to equal angles are equal. और यही हमें प्रूफ करना था। I hope this is clear to you. Thank you.